Chhattisgarh में इस बार मानसून ने खासा असर दिखाया, बारिश भी खूब हुई, फसलें भी अच्छी है, लेकिन जो मानसून की जो वापसी होनी चाहिए थी वो समय पे नहीं हुई और अभी भी लगातार अक्टूबर माह में भी लगातार बारिश होती जा रही है, जिसकी वजह से फसलों को भी काफ़ी नुकसान हो रहा है। हमारे साथ मौसम विज्ञानी डॉक्टर बैरागी जी हैं। सर, ये किस तरह का मौसम का असर देखने को मिल रहा है इस बार की अभी भी बारिश की स्थिति बनी हुई है?
हाँ, पूरे छत्तीसगढ़ में अभी भी आ, कुछ कुछ स्थानों में बारिश होने की स्थिति बनी हुई है। लगभग एक हफ्ता तक ऐसी रहेगी। और क्या है, कम ज़्यादा एकदम लगातार पानी नहीं गिरेगा और व्यापक एरिया लेके भी नहीं गिरेगा। आजकल जैसे सावार बोलते हैं, कहीं एक किलोमीटर दूर में धप से पानी गिर गया तो फिर एकदम साफ हो जाएगा। तो इस टाइप का स्थिति जो है ये हफ्ते भर रहेगा।
कि तो पिछले साल की तुलना में इस बार बारिश कैसी रही, कितना असर रहा?
पिछले साल के तुलना में करें तो बारिश अच्छी रही, और लेकिन जो विड्रल मानसून का जो अभी स्थिति है उसमें बाधा उत्पन्न कर दिया ये लो प्रेशर के कारण, है ना। एक के बाद एक लो प्रेशर के कारण जो विड्रल मानसून जो राजस्थान से नॉर्मली जो एक रफ्तार आता था तो वो ये रफ्तार को बाधा उत्पन्न कर दिया। अभी भी जो लो प्रेशर बना है इसमें सर्कुलेशन राजस्थान के आसपास, है ना, राजस्थान या फिर हरियाणा के आसपास जो बना, जिसके कारण उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और पश्चिम उत्तर प्रदेश, ये सब जगह पे जो भारी बारिश हुई है उसके कारण है। और वो वो कारण भी एक विड्रल मानसून में एक बाधा का कारण बना।
ये कब तक वापसी होने के आसार हैं, मौसम कब तक पूरा क्लियर हो जाएंगे?
ये जो कंडीशन इसको बदलने बदलने में एक हफ्ता लग जाएगा। उसके बाद वातावरण में ह्यूमिडिटी कम हो जाएगी और थोड़ा ठंड का एहसास होने लगेगा।
धन्यवाद सर। तो ये थे मौसम विज्ञानी डॉक्टर बैरागी सर। इनका साफ तौर पर कहना है कि जो स्थितियां पैदा हुई है, जो मौसम वापसी होनी चाहिए था उस आ, उस हिसाब से नहीं हो पाया, इसलिए एक हफ्ता और लोगों को इंतजार करना पड़ेगा और उसके बाद ही ये बारिश है उससे राहत मिलेगी लोगों को और फिर ठंड का मौसम का एहसास होने लगेगा। कैमरा पर्सन गणेश के साथ स्वराज एक्सप्रेस के लिए रायपुर से दिलीप साहू।
छत्तीसगढ़ की हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए CG Swaraj.